Consumer products के जो नतीजे होंगे थोड़े से सुस्त आते दिखेंगे, क्योंकि जो बाजार का अनुमान है दस परसेंट से ही आय बढ़कर आएगी तीन हज़ार तीन सौ आठ करोड़ के आसपास। जो कामकाजी मुनाफा होगा वहाँ आप पंद्रह परसेंट की बढ़त आते देख पाएंगे और जो मार्जिन्स होंगे वो अस्सी टू सौ बेसिस पॉइंट का ही जंप अप देख पाएंगे। जो पिछले पिछली बार तेरह परसेंट के आसपास थे वो इस बार तेरह thirteen and half fourteen percent के आसपास आते दिख सकते हैं और जो मुनाफा होगा वो दो सौ साठ करोड़ के आसपास आता दिखेगा। कंपनी ने अपने दामों को बढ़ाया था, उसी के चलते आपको म्यूटेड ग्रोथ दिखेगी कंपनी की आय में। मार्जिन्स पे थोड़ा सा सुधार आते दिखा दिखेगा क्योंकि चाय के जो दाम है वहाँ पे थोड़ी सी कमी होती दिखी है और जो इंडियन ब्रांडेड टी है वहाँ पे चार परसेंट की वॉल्यूम ग्रोथ का अनुमान है। फूड कारोबार जो कंपनी का है वहाँ पे आपको अट्ठारह से बीस परसेंट की ग्रोथ आती दिख सकती है। तो चाय के दाम और नए प्रोडक्ट लॉन्चेस पे हमारी नजर रहेगी। ये स्टॉक अगर हम देखें तो तेरह परसेंट ऊपर है पिछले छः महीने में और फिलहाल पैंतालीस टाइम्स वन ईयर फॉरवर्ड पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है।